हेलो एवरीवन, मैं अंकुर वावेले आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel Magnet Brains Hindi medium पर। एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपको मिलती है कक्षा सातवीं से लेकर बारहवीं तक की बिल्कुल मुफ्त शिक्षा। मतलब यहां पर आपको NCERT, स्टेट बोर्ड और दूसरे राज्यों के बोर्ड की पूरे सिलेबस को बिल्कुल निःशुल्क में कराया जा रहा है। सभी वीडियोस आपको बिल्कुल निःशुल्क में मिलते हैं, वो भी क्वालिटी कंटेंट और बेस्ट फैकल्टीज के साथ। तो बात करते हैं कि इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एमसीक्यू, मतलब बहुविकल्पी प्रश्नों के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये एमसीक्यू होंगे कक्षा दसवीं की राजनीति विज्ञान के चैप्टर नंबर तीन लोकतंत्र और विविधता के। तो इसके अंतर्गत हम एमसीक्यू को पढ़ेंगे। बिना देर करते हुए हम चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। क्या है पहला क्वेश्चन? पहला क्वेश्चन क्या है कि सैन हॉज स्टेट यूनिवर्सिटी ने टॉमी स्मिथ और कार्लोस को कैसे सम्मानित किया? कौन थे ये टॉमी स्मिथ और कार्लोस कौन है भैया? तो पहले इनको आप जान लें, फिर अपन जाने कैसे थे, कैसे सम्मानित किया। ये दोनों कौन है? अमेरिकी धावक है। क्या दौड़ा था इनने चैप्टर में? 200 मीटर की दौड़ दौड़ी थी। और अगर धावक हैं और ये अमेरिका के हैं तो इनको कौन सा अमेरिकी कहा गया? एफ्रो अमेरिकी कहा गया। अब इनको कैसे सम्मानित किया? और ये सैन हॉज स्टेट यूनिवर्सिटी क्या है? सैन हॉज स्टेट यूनिवर्सिटी में इन दोनों के द्वारा, इसके द्वारा भी और इसके द्वारा भी पढ़ाई की गई थी। सम्मानित करने की बात क्यों आती है? क्योंकि ये दोनों एफ्रो अमेरिकी हैं, मतलब कैसे हैं, ये अश्वेत हैं और इनने अश्वेतों के खिलाफ हो रहे अन्याय के लिए आवाज उठाई थी। और जब 200 मीटर दौड़ में इनने पदक जीता था, एक ने जीता था गोल्ड रैंक वन, इसने जीता था रैंक थ्री कांस्य, मतलब कि ब्रॉन्ज, तो उसके लिए इनने क्या किया था, जूते उतार दिए थे। तो इन्हें कैसे सम्मानित किया गया? उन्हें बहादुरी का पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। विश्वविद्यालय परिसर में उनकी प्रतिमाएं स्थापित की गई, उनके पास एक खेल संगठन शुरू कर, उनके नाम का एक खेल संगठन शुरू करके और उन्हें नौकरी देकर। कैसे किया गया? विश्वविद्यालय परिसर में उनकी मूर्तियां स्थापित करके, प्रतिमाएं स्थापित करके। प्रश्न नंबर दो, उत्तरी आयरलैंड और नीदरलैंड में प्रमुख धार्मिक समूहों के नाम बताइए। उत्तरी आयरलैंड और नीदरलैंड में यहूदी, ईसाई, इस्लाम, इनमें से कौन सा धर्म है? तो आपको ईसाई धर्म मिलेगा। और इसमें भी आपको दो कैटेगरी हमने पढ़ी थी, कौन सी कौन सी? प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक। कैथोलिक ये हमने यहां पर पढ़ा हुआ था। तो ये दो आपको, दो ब्रांच आपको देखने को मिलेगी, प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक। ये आपको कहां? ईसाई धर्म के अंतर्गत देखने को मिलेगा। तो दो वर्ग थे, प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक, हमने देख लिए, लेकिन धर्म कौन सा? ईसाई है। इनमें से कौन सा कथन अश्वेत शक्ति आंदोलन के बारे में सही नहीं है?
यह उन्नीस सौ छियासठ में उभरा, 1975 तक चला। एक अधिक उग्रवादी आंदोलन था, इसने शांतिपूर्ण तरीकों की वकालत की। कौन सा कथन सही नहीं है ये बताना है। इसने शांतिपूर्ण तरीकों की वकालत की, ये वाला कथन जो है वो सही नहीं है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, संयुक्त राज्य अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन कब चला? इसी नागरिक अधिकार आंदोलन की तरफ तो ध्यान आकर्षित करने के लिए उन्होंने जूते उतारे थे। कब तक चला? उन्नीस सौ तिरपन से अंठावन तक, चौवन से अड़सठ तक, उन्नीस सौ साठ से अठहत्तर तक, उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ अड़सठ तक, है ना। कब तक चला? तो ये चलता है 1954 से 1968 तक, उन्नीस सौ चौवन से लेकर उन्नीस सौ अड़सठ तक। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पांच, मैक्सिको शहर में आयोजित उन्नीस सौ अड़सठ ओलंपिक के बारे में क्या खास था, ये बताना है। सभी गोल्ड मेडलिस्ट अमेरिकी एथलीटों के पास गए। अफ्रीकी अमेरिकी एथलीटों द्वारा अफ्रीकी अमेरिकियों के नस्लीय भेदभाव के खिलाफ विरोध किया। मैक्सिको सिटी ने नस्लवाद खत्म करने की मांग का समर्थन किया। अमेरिकी सरकार ने नस्लवाद की समाप्ति घोषणा की। तो क्या है? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। एफ्रो अमेरिकी एथलीटों के द्वारा जो नस्लीय भेदभाव हो रहा था उसके खिलाफ विरोध किया था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छह, भारत में कौन सा समुदाय संयुक्त राज्य अमेरिका में अश्वेतों की तरह कमोबेश उसी स्थिति में है? ब्राह्मण, दलित, वैश्य और क्षत्रिय। वर्ण व्यवस्था में चार कैटेगरी हैं। वर्ण व्यवस्था में ब्रह्मा के मस्तिष्क से कहते हैं ब्राह्मण, भुजाओं से क्षत्रिय, जंघाओं से वैश्य और अंगूठों से शूद्र। तो इनकी स्थिति जो है वो वैसी है जैसी आप देख पा रहे हैं किसकी स्थिति है, अश्वेतों की स्थिति अमेरिका में है। क्योंकि इनको सेवा वाले भाव में डाल दिया गया और बाद में फिर ये अस्पृश्यता के शिकार हो गए, शोषण के शिकार हो गए, जातिता के शिकार हो जाते। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, दलित। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, समान प्रकार के लोगों के साथ समाज को क्या कहा जाता है? समरूप समाज, विजातीय समाज, इंसानियत या नम्र। तो ऐसा समाज कहलाता है उसको कहते हैं हम समरूप समाज कहा जाता है। उत्तरी आयरलैंड में प्रोटेस्टेंट ईसाइयों का प्रतिशत है बावन, तिरपन, चौवन, पचपन। क्या प्रतिशत है उत्तरी आयरलैंड में प्रोटेस्टेंटों का? तो अब प्रतिशत आपको देखने को मिलेगा तिरपन प्रतिशत के आसपास आपको प्रोटेस्टेंट देखने को मिलेंगे। राष्ट्रवादी और ब्रिटेन सरकार कब एक समझौते पर पहुंचे, है ना? तो कब समझौता होता है ये? उन्नीस सौ बानवे में, पंचानवे में, अंठानवे में, निन्यानवे में समझौता होता है। 1998 में समझौता ये किया जाता है। प्रश्न नंबर दस, इनमें से कौन सा वाक्य सही नहीं है? लोकतंत्र में विभिन्न राजनीतिक दलों के बीच प्रतिस्पर्धा शामिल है। उनकी प्रतिस्पर्धा मौजूदा सामाजिक विभाजन के संदर्भ में देश को एकजुट करने की होड़ में है। सामाजिक विभाजन राजनीतिक विभाजन में बदल जाते हैं। सामाजिक विभाजन क्या है? राजनीतिक विभाजन में बदल जाते हैं और संघर्ष, हिंसा आदि को जन्म देते हैं। इससे देश का विघटन हो सकता है। बताना कौन सा वाक्य सही नहीं है। तो उनकी प्रतिस्पर्धा मौजूदा सामाजिक विभाजन के संदर्भ में देश को एकजुट करने की होड़ में है, ये वाला वाक्य जो है वो सही नहीं है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर ग्यारह, इनमें से कौन सा उत्तरी आयरलैंड के प्रोटेस्टेंटों के बारे में सच है?
वे यूनियनिस्ट पार्टी द्वारा प्रतिनिधित्व किए गए थे, वे ब्रिटेन के साथ बने रहना चाहते थे। का और खा दोनों और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर जो होगा वो सी होगा, का और खा दोनों। यूनियनिस्ट पार्टी के द्वारा उनका प्रतिनिधित्व किया गया था और वो ब्रिटेन के साथ रहना चाहते थे, ऐसी उनकी मांग थी। प्रश्न नंबर बारह, सामाजिक विभाजन से निपटने के आधार पर इनमें से कौन सा कथन लोकतंत्र के बारे में सही नहीं है? चार ऑप्शन है, सामाजिक विविधता को समायोजित करने के लिए लोकतंत्र सबसे अच्छा तरीका है, लोकतंत्र हमेशा सामाजिक विभाजन के आधार पर समाज का विघटन करता है, लोकतंत्र में समुदायों के लिए शांतिपूर्ण तरीके से उनकी शिकायतों को सुनना संभव है, लोकतंत्र में राजनीतिक प्रतिस्पर्धा के कारण सामाजिक विभाजन राजनीति में परिलक्षित होता है ना। सामाजिक विभाजन क्या है? राजनीति में परिलक्षित होता है। तो क्या इसमें लोकतंत्र के बारे में सही नहीं है? तो ऑप्शन नंबर बी, लोकतंत्र हमेशा सामाजिक विभाजन के आधार पर समाज का विघटन करता, हमेशा नहीं करता, हमेशा नहीं करता। इनमें से कौन सा वाक्य गलत नहीं है वो बताना है। ऑप्शन है ए, प्रवासी अपने साथ अपनी संस्कृति लाते हैं, वे एक अलग सामाजिक समुदाय बनाते हैं, वे दुनिया को बहुसांस्कृतिक बनाने में मदद करते हैं और उपरोक्त सभी। कौन सा एक गलत नहीं है वो बताना है। तो कोई गलत नहीं है मतलब कि क्या है, उपरोक्त सभी कोई गलत नहीं है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह, इनमें से कौन सा अन्य समुदायों की मांगों को समायोजित नहीं करने के उदाहरण है? पहला है श्रीलंका, दूसरा है युगोस्लाविया, तीसरा है बेल्जियम और चौथा है का और घा, है ना, मतलब पहला और पहला और दूसरा है ना, कि श्रीलंका और युगोस्लाविया। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी नंबर का, घा नंबर का सही है कि श्रीलंका और युगोस्लाविया मतलब ऐसे देश हैं जहां समुदायों की मांग को समायोजित करने के, समायोजित नहीं करने के उदाहरण हैं। अगला प्रश्न है, अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलनों का नेतृत्व किसने किया? Martin Luther, Martin Luther King Junior, Martin Davis, Benjamin Franklin. तो मार्टिन लूथर किंग जूनियर के द्वारा ये क्या किया गया है, इसका नेतृत्व किया गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह, मध्यकाल में राष्ट्रीय भाषा के रूप में कौन सी भाषा विरूपित थी? फारसी, अरबी, संस्कृत और उर्दू। मध्यकाल में कौन सी थी? तो आपको देखने को मिलेगी फारसी जो थी वो राष्ट्रीय भाषा के रूप में विरूपित थी, मतलब चलती थी। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह, निम्नलिखित में से किस देश को धार्मिक, है ना, धार्मिक जातीय पहचान के आधार पर विखंडन का सामना करना पड़ा है? चार ऑप्शन है, बेल्जियम, भारत, युगोस्लाविया और नीदरलैंड। तो सही जवाब है युगोस्लाविया। ये टूटकर नए छह देशों में बढ़ जाता है। बेल्जियम तो साझेदारी का उदाहरण देता है, साझेदारी का उदाहरण देता है। भारत दुनिया में तो सबसे अच्छा उदाहरण भारत सेट करता है। अगर आप देखते हो इतनी विविधता के बाद भी देश पूरा संगठित है। नीदरलैंड में भी आप देखेंगे कि यहां पर किसी प्रकार का विभाजन आपको देखने को नहीं मिलेगा, हिंसक टकराव देखने को नहीं मिलेंगे। सही जवाब क्या है? युगोस्लाविया।
अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 18, मैक्सिको शहर में आयोजित उन्नीस सौ अड़सठ ओलंपिक के बारे में क्या खास था? सभी गोल्ड मेडल अमेरिकी एथलीटों के पास गए। अफ्रीकी अमेरिकी एथलीटों द्वारा अफ्रीकी अमेरिकियों के नस्लीय भेदभाव के खिलाफ जो विरोध था वो था। मैक्सिको सिटी ने नस्लवाद खत्म करने की मांग की, अमेरिकी सरकार ने नस्लवाद की समाप्ति की, है ना। तो सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 19, क्या सभी सामाजिक अंतर सामाजिक विभाजन को उत्पन्न करते हैं? आपको क्या लगता है, हाँ या ना, आप बताएं। तो नहीं, सभी नहीं करते हैं, हाँ कुछ जरूर करते हैं लेकिन सब नहीं करते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 20, सामाजिक विभाजनों को संभालने के संदर्भ में इनमें से कौन सा लोकतांत्रिक, कौन सा बयान लोकतांत्रिक व्यवस्था पर लागू नहीं होता? चार ऑप्शन है। लोकतंत्र में राजनीतिक प्रतिद्वंदता के चलते सामाजिक विभाजनों की छाया राजनीति पर पड़ती है। लोकतंत्र में विभिन्न समुदायों के लिए शांतिपूर्ण ढंग से अपनी शिकायत जाहिर करना संभव है। लोकतंत्र सामाजिक विभाजनों को हल करने का सबसे अच्छा तरीका है। लोकतंत्र सामाजिक विभाजनों के आधार पर समाज को विखंडन की ओर ले जाता है। तो इसमें से सही जवाब क्या है ये बताना है आपको, मतलब इस प्रश्न के हिसाब से सही जवाब कि ऐसा कौन है जो लोकतांत्रिक व्यवस्था पर लागू नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो लागू नहीं होता है। अगला है प्रश्न नंबर 21, अधिकतर सामाजिक विभाजन आधारित होते हैं जन्म पर, चुनाव पर, योग्यता पर, धर्म पर। तो जन्म पर आधारित होते हैं, हमने देखा भी हुआ था चैप्टर में कि जन्म आधारित आप किसी परिवार में पैदा हो गए, धर्म पर हो, कोई धार्मिक परिवार में पैदा हो गए, कोई जातिता के आधार पर, ऊंच नीच के आधार पर, अमीर गरीब के आधार पर, तो जन्म के आधार पर क्या होते हैं, विभाजन होते हैं। आज विश्व के अधिकतर देश कैसे हो गए हैं, सांस्कृतिक, अश्वेत, बहुसांस्कृतिक या कुछ भी नहीं। तो बहुसांस्कृतिक हो गए। बहुसांस्कृतिक मतलब दुनिया भर के लोग वहां पर चलकर आ रहे हैं, तो अपने अपने देशों की संस्कृति ला रहे हैं, तो वहां एक से ज्यादा संस्कृति देखने को मिल रही है। अगला प्रश्न है, अश्वेत शक्ति आंदोलन कब तक चला? उन्नीस सौ छियासठ से 75 तक, 60 से 65 तक, 50 से 65 तक, या इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब क्या है, 66 से 75 तक ये आंदोलन चलता है। अगला है प्रश्न नंबर 24, ब्रिटेन में सरकार या राष्ट्रवादियों के बीच आयरलैंड का समझौता कब हुआ? उन्नीस सौ संतानवे में हुआ, उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ, निन्यानवे में हुआ या उन्नीस सौ बानवे में हुआ, कब होता है? तो सही जवाब क्या है, उन्नीस सौ अंठानवे में होता है। ब्रिटेन और राष्ट्रवादी, राष्ट्रवादी मतलब वो समझ रहे हैं ना, कैथोलिक जो लोग थे इनके साथ गड़बड़ चल रही थी, तो उनके बीच में समझौता हो जाता है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 25 कि इनमें से कौन सा अन्य समुदायों की मांगों को समायोजित नहीं करने के उदाहरण है? श्रीलंका, युगोस्लाविया, बेल्जियम और लास्ट है श्रीलंका और युगोस्लाविया। तो श्रीलंका और युगोस्लाविया ऐसे दो देश हैं कि इन्होंने समुदायों की मांगों को समायोजित नहीं किया था। मार्टिन लूथर ने किस आंदोलन का नेतृत्व किया? नागरिक अधिकार आंदोलन, अश्वेत शक्ति आंदोलन, अमेरिकी आंदोलन या असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन तो गांधी जी वाला है, है ना, तो ये तो भूल ही जाओ आप। तो क्या हो गया इसमें, तो नागरिक अधिकार आंदोलन को इनने उस इस आंदोलन का नेतृत्व किया था, इस आंदोलन को इनने लीड किया था।
अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 27, समरूप समाज किस देश में पाया जाता है? भारत, स्वीडन, अमेरिका और इंग्लैंड, किस देश में पाया जाता है? तो समरूप समाज आपको स्वीडन में देखने को मिलेगा। मतलब समरूप का मतलब क्या है? समाज में इतनी निकटता समझ में आए कि आपको दूर से देखने पर अंतर देखने को ना मिले, ना संस्कृति में ना रहन सहन में किसी प्रकार के अंतर ना हो, उसको समरूप समाज कहते हैं। प्रश्न नंबर 28, वह समाज जिसमें एक ही प्रकार के लोग होते हैं क्या कहलाता है? अभी जस्ट पहले हमने किया, उसको क्या कहते हैं? समरूप समाज कहा जाता है। बहुजातीय का मतलब क्या है कि उसमें कई जाति के लोग हैं। विभाजित मतलब बटा हुआ है, प्रतिष्ठित मतलब बड़ा सम्मानित है, लेकिन एक ही प्रकार के लोग हैं उसको क्या कहेंगे? समरूप। नस्लवाद या निकृष्ट, नस्लवाद का निकृष्टतम रूप निम्न में से कौन सा है? जातीय भेद है, धार्मिक भेदभाव है, रंग भेद है या क्षेत्र भेद है? तो सही जवाब इसका क्या है? रंग भेद जो है वो नस्लवाद के ज्यादा निकटतम है। नस्लवाद में कैसे करते हैं, जो जो यूरोपियन लोग हैं या अमेरिका के जो गोरे लोग हैं, वो गोरे और काले का अंतर आता है, और काले कौन है? अफ्रीकी लोग हैं जो अमेरिका में रह गए। तो नस्लवाद क्या हो गई? रंग भेद के ज्यादा निकटतम है। रंगभात का जो ज्यादा निकृष्टतम रूप है ना, निकृष्ट है। मैक्सिको ओलंपिक कब हुआ? उन्नीस सौ बासठ में, चौसठ में, छियासठ में, अड़सठ में, तो कब होता है? 1968 में होता है। ये हमारे एमसीक्यू खत्म हो जाते हैं। बहुविकल्पी प्रश्नों को हमने किया, थोड़ी बहुत हमने जानकारी भी साथ में ली कि किस किस की चीज की क्या जानकारी है वो भी हमने देखा। मैग्नेट ब्रेन्स अपनी हाई क्वालिटी एजुकेशन के लिए साथ ही साथ निःशुल्क शिक्षा के लिए जाना जाता है। मतलब आपको यहाँ पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना है, कोई सब्सक्रिप्शन परचेज नहीं करना है, सभी क्वालिटी वीडियो आपको बिल्कुल निःशुल्क मिलते हैं। हम क्या क्या कोर्स ऑफर करते हैं आप देख रहे हैं, CBSE English medium, Hindi medium, UP Bihar board, olympiad, CUET, सब कुछ आपको बिल्कुल निःशुल्क में मिलते हैं। कहां कहां मिलेंगे? हमारे यूट्यूब चैनल पर, हमारी वेबसाइट पर, हमारे एप्लीकेशन पर, कहीं से भी आप देखिए, कोई पेमेंट नहीं करना है। हमसे आप जुड़ भी सकते हैं अलग अलग प्लेटफॉर्म पर, जैसे आप यूट्यूब पर तो जुड़े हुए हैं, इसके अलावा फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर, टेलीग्राम, इन माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। यहाँ पर भी आपको जानकारियां मिलती रहती हैं। ये वीडियो आप देख रहे हैं मैग्नेट ब्रेन्स के Hindi channel magnet brains Hindi medium पर, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को क्या लाइक कर लें और अपने दोस्तों के साथ जमकर शेयर कर दें। कमेंट करें, बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा, कोई डाउट है तो उसको भी कमेंट में आप पूछ सकते हैं। धन्यवाद।